Welcome to next exam. आज है 25 अगस्त 2022 और 25 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व गुजराती भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 24 अगस्त को विश्व गुजराती भाषा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। गुजरात के महान लेखक वीर नर्मद की जयंती होती है 24 अगस्त को और ऐसी मान्यता है कि वीर नर्मद ने ही गुजराती भाषा का निर्माण किया था, यानी कि इनको गुजराती भाषा का निर्माता भी कहा जाता है। तो इनकी जयंती पर 24 अगस्त को विश्व गुजराती भाषा दिवस मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अगस्त के अब तक के सारे इंपॉर्टेंट डे मैं आपको एक बार फिर सीक्वेंस में रिवाइज कराता हूं। 1 अगस्त को क्या मनाया गया था? मुस्लिम महिला अधिकार दिवस। क्योंकि ट्रिपल तलाक बिल 1 अगस्त को आया था, इसलिए 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया और 1 अगस्त को ही वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया जाता है। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। इनको भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का निर्माता कहा जाता है। इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रारंभिक डिजाइन था वो डेवलप किया था और इस बार इनकी जयंती पर एक स्मारक डाक टिकट भी जारी किया गया। अच्छा, 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। ये आप याद रखिए, 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है और 9 अगस्त को नागासाकी दिवस मनाया जाता है। एक्चुअल में हिरोशिमा और नागासाकी ये जापान के दो शहर हैं जिन पर अमेरिका ने एटम बम गिराया था। 6 अगस्त को हिरोशिमा पर गिराया, इसलिए हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। 9 अगस्त को नागासाकी पर गिराया, इसलिए 9 अगस्त को नागासाकी दिवस मनाया जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि हिरोशिमा पर जो बम गिराया गया था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था फैटमैन और जो नागासाकी पर गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय। अच्छा, 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया और 7 अगस्त को ही राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस भी मनाया गया। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया गया। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया गया।
10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया गया और 10 अगस्त को ही वर्ल्ड लायन डे भी मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, विश्व हाथी दिवस और विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस ये 12 अगस्त को मनाया जाता है और राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी की जयंती कब होती है? 12 जनवरी को। तो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और ये है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, ये 12 अगस्त को मनाया जाता है। 12 अगस्त को ही विश्व हाथी दिवस मनाया गया था। अच्छा, इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू हुआ और प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू हुआ। ये मैं आपको लगभग हर दिन बता रहा हूँ। क्यों बता रहा हूँ? जिससे कि आप अगर आप बार-बार सुनते रहोगे, बार-बार यहाँ पे लिखा हुआ देखते रहोगे तो ये डेफिनेटली चीज़ें याद हो जाएंगी। मैं जानबूझ के इनको बार-बार बार-बार लिखता हूँ। मैं भी आपको डायरेक्ट बोल सकता हूँ, लेकिन मैं लिखता हूँ और आपको बार-बार बताता हूँ, जिससे कि न चाहते हुए भी ये चीज़ें आपको याद हो जाएं। 12 अगस्त को ही विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। 16 अगस्त को बेनिंगटन बैटल डे मनाया गया। 17 अगस्त को पारसी नववर्ष मनाया गया। और पारसी नववर्ष को क्या कहते हैं? नव रोज। नव का मतलब होता है नया और रोज का मतलब होता है दिन। अच्छा, 17 अगस्त को ही इंडोनेशियाई स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे मनाया गया और 19 अगस्त को ही विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाया गया। 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया गया। 21 अगस्त को विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस, आतंकवाद के पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय स्मरण और श्रद्धांजलि दिवस मनाया गया। अच्छा, 23 अगस्त को दास व्यापार और उनके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के साथ छात्रवृत्ति समझौता किया है? तो अभी झारखंड सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के साथ छात्रवृत्ति समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब झारखंड ने किया तो यह है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अच्छा, अभी जून माह की रर्बन मिशन डेल्टा रैंकिंग में झारखंड टॉप पर रहा। तंबाकू नियंत्रण के लिए झारखंड को WHO पुरस्कार मिला है। झारखंड का जामताड़ा जिला हर गाँव में पुस्तकालय वाला पहला जिला बना है। गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना ये झारखंड में शुरू हुई है। अभी झारखंड की विधानसभा ने मॉब वायलेंस और लिंचिंग को रोकने के लिए विधेयक पारित किया है। झारखंड के चीफ मिनिस्टर ने युवा खेल प्रतिभाओं को पोषित करने के उद्देश्य से सहाय योजना शुरू की है। सरहोल और रोहिणी त्योहार ये झारखंड में मनाए जाते हैं। नीलम्बर पीतम्बर जल समृद्धि योजना ये झारखंड में शुरू हुई थी। झारखंड की सोहराई और कोहबर आर्ट को जीआई टैग मिला है। बिरसा हरित ग्राम योजना ये झारखंड में शुरू हुई। अच्छा, सोहराई और कोहबर आर्ट ये झारखंड की है, इनको अभी जीआई टैग मिला। अभी बिहार के मिथिला मखाना को भी जीआई टैग मिला है। मिथिला मखाना इसको जीआई टैग मिला है, ध्यान रखना। अच्छा, पारसनाथ, हजारीबाग, डलमा, पालकोट और महुआनर ये झारखंड की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। झारखंड में बेतला नेशनल पार्क है और पलामू टाइगर रिजर्व है। झारखंड के मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि रंजन। इतना आपको झारखंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा भारतीय दूतावास का उद्घाटन किया है? तो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, इन्होंने अभी पराग्वे में भारतीय दूतावास का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पराग्वे में किया तो ये है मैप में पराग्वे। पराग्वे की कैपिटल क्या है? असुनसिया। पराग्वे की करेंसी क्या है? पराग्वेन गुआरानी। और पराग्वे के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मारियो अब्दो बेनिटेज। कौन है? मारियो अब्दो बेनिटेज। और अभी विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पराग्वे में ही महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण भी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने अवैध शराब, नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। जो अवैध शराब और नशीली दवाओं की तस्करी होती है, इसको रोकने के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। अब उत्तर प्रदेश, तो यह है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। अच्छा, लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है।
वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है और उत्तर प्रदेश सरकार ने हर परिवार के लिए फैमिली कार्ड जारी करने की घोषणा की है। अच्छा, अभी उत्तर प्रदेश में देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप स्थापित की जाएगी। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति को 2022 लिबर्टी मेडल दिया जाएगा? तो अभी यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की को 2022 लिबर्टी मेडल दिया जाएगा। एक्चुअल में जो रूस यूक्रेन युद्ध हुआ है उसमें यूक्रेन के राष्ट्रपति ने जो अपने देश का प्रतिनिधित्व किया है उसके लिए उन्हें ये 2022 लिबर्टी मेडल दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब यूक्रेन, तो ये है मैप में यूक्रेन। यूक्रेन की कैपिटल क्या है? कीव। यूक्रेन की करेंसी क्या है? यूक्रेनी हर्वेनिया। और यूक्रेन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? वोलोडिमिर जेलेंस्की। अच्छा, अभी क्रिप्टो करेंसी रखने के मामले में यूक्रेन टॉप पर है। डिसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022 यूक्रेन के नागरिकों ने जीता। यूक्रेन के राष्ट्रपति को जॉन एफ केनेडी पुरस्कार मिला है। अच्छा, यूक्रेन की गणितज्ञ मेरीना बियाजोवस्का ने प्रतिष्ठित फील्ड्स मेडल 2022 जीता है। इतना आप यूक्रेन के बारे में भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 20 जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसमें अभी जापान टॉप पर रहा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। जापान ने टोटल 15 मेडल जीते हैं, जिसमें से 9 गोल्ड मेडल हैं, एक सिल्वर मेडल है और 5 ब्रॉन्ज मेडल हैं। अच्छा, इस लिस्ट में इंडिया कौन से नंबर पर रहा है? इंडिया इस पदक तालिका में 5वें नंबर पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए एसा आउटरीच के साथ समझौता किया है? तो अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए एसा आउटरीच के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा कर्नाटक के बेंगलुरु में खोली है। कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा की है। गाय गोद लेने के लिए पुंडी कोटि दत्तू योजना शुरू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक बना है। अच्छा, स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ अभी कर्नाटक में हुआ है। अच्छा, कर्नाटक का एक गांव है मट्टूर, ये इकलौता ऐसा गांव है जहां बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। Women at the rate work कार्यक्रम अभी कर्नाटक में शुरू हुआ। कर्नाटक के दो डांस बहुत फेमस हैं, एक है यक्षगण और दूसरा है डोलू कुनीता। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क हैं। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क कहाँ बनाया जाएगा? तो ये लखनऊ में बनाया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये सिंगापुर की तर्ज पर भारत में पहली बार बनाया जाएगा और ये देश का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क होगा। ये लखनऊ में कुकरैल वन में बनाया जाएगा। अच्छा, लखनऊ मैंने अभी आपको बताया है किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने vertical launch short range surface to air missile system का सफल परीक्षण कहाँ किया है? तो डीआरडीओ ने इसका सफल परीक्षण अभी उड़ीसा के चांदीपुर में किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में नुआखाई उत्सव मनाया जाता है, रज पर्व मनाया जाता है और चैत्र जात्रा उत्सव भी उड़ीसा में मनाया जाता है। उड़ीसा के दो गांव को अभी यूनेस्को ने सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था, एक है नोलियासाई और दूसरा है वेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। ये उड़ीसा के इंपोर्टेंट टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेम्स वेब टेलीस्कोप ने किस ग्रह की नई तस्वीर खींची है? तो ये जेम्स वेब टेलीस्कोप नासा का एक टेलीस्कोप है, इसने अभी बृहस्पति ग्रह की एक नई तस्वीर खींची है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फरीदाबाद में अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। मां अमृतानंदमयी मठ का ये अस्पताल है और इसी के द्वारा इस अस्पताल का संचालन किया जाएगा। ये एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है, 133 एकड़ में बना है और ये 2600 बेड का अस्पताल है। 6000 करोड़ रुपए की लागत से इसे बनाया गया है। तो प्रधानमंत्री मोदी ने फरीदाबाद में इस अस्पताल का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी समूह ने एनडीटीवी में कितने फीसदी हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? तो अभी अडानी ग्रुप ने एनडीटीवी में 29.2% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अडानी का टारगेट है कि इसमें 55% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया जाए, इसीलिए अडानी ग्रुप ने अगली 26% अधिग्रहण करने के लिए ओपन ऑफर जारी किया है। अभी अडानी ग्रुप ने एनडीटीवी में 29.2% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है। अच्छा, एनडीटीवी की फुल फॉर्म क्या है? न्यू दिल्ली टेलीविजन लिमिटेड। क्या है? New Delhi television limited. NDTV की स्थापना कब हुई थी? 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और प्रणब रॉय और राधिका रॉय ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़ित अपने पहले बायोगैस परियोजना कहां शुरू किया है? तो एचपीसीएल ने इसे राजस्थान के सांचोर में शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये एचपीसीएल की गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना है। अब एचपीसीएल यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी स्थापना कब हुई? 1974 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीएमडी कौन है? पुष्प कुमार जोशी। कौन है? पुष्प कुमार जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहा प्रधानमंत्री मोदी ने होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी पंजाब में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पंजाब के मुल्लांपुर में प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया है। अब पंजाब तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब की गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम शुरू की गई है। और पंजाब सरकार ने जो स्टाम्प होते हैं, फ़िज़िकल स्टाम्प, उनको पूरी तरह खत्म कर दिया है और पूरे के पूरी तरह से ए स्टाम्प को लागू कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विक्रम दोराई स्वामी किस देश में भारत के उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं? तो विक्रम दोराई स्वामी ये अभी यूके में भारत के नए उच्चायुक्त अपॉइंट हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं विक्रम दोराई स्वामी, ये उन्नीस सौ बानवे बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस के अधिकारी हैं। अभी तक ये बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त थे, लेकिन अब इनको यूके में भारत का उच्चायुक्त अपॉइंट किया गया है। अब ये यूके में अपॉइंट हो गए हैं तो बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त कौन बने हैं? प्रणय कुमार वर्मा। कौन? प्रणय कुमार वर्मा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कौन सी राज्य सरकार भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप विकसित करेगी? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप विकसित करेगी। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की सेना ने कर्नल अब्दुलाए माइगा को अपना अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.